तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक और फिर से आपके अपने YouTube channel Him Info Centre में। तो फ्रेंड्स, आज हम करेंगे हिंदी और इंग्लिश के डिफरेंट टाइप के इंपॉर्टेंट 16 क्वेश्चंस जो कि आपके एग्जाम के लिए उपयोगी साबित होंगे और अगर आपको सिलेक्ट होना है तो कुछ ऐसे ही अपनी तैयारी करनी होगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए जिससे कि हमारे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो फ्रेंड्स, आज हम करेंगे HP police constable exam preparation 2022 के लिए हिंदी और इंग्लिश का मॉक टेस्ट। तो हिंदी के 8 और इंग्लिश के भी 8 क्वेश्चंस इसमें रहेंगे। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, आपने ध्यान से एक बार पढ़ लेने हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हिंदी सेक्शन के फर्स्ट क्वेश्चन से। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अपादान कारक का उदाहरण है। इनमें से बताना है आपने कि कौन सा वाक्य जो है वो अपादान कारक का उदाहरण है, एग्जाम्पल है, ठीक है। तो अपादान कारक आपको बता दें क्या होता है कि जिन शब्दों के माध्यम से संज्ञा व सर्वनाम के किसी रूप से, ठीक है, दो वस्तुओं का अलग अलग होने का बोध होता है। जो दो वस्तुएं हैं वो एक दूसरे से अलग हो रही हैं, ऐसा आपको अगर बोध हो तो वहां पर क्या होगा, अपादान कारक होगा। तो इसमें एक और बात होती है, विभक्ति का प्रयोग होता है से विभक्ति का, ठीक है। तो जैसे यहां पर हर वाक्य में से का प्रयोग हुआ है, ठीक है। तो आपने बताना है कि यहां पर किस वाक्य में अपादान कारक है। तो यहां पर जो ऑप्शन सी है, गंगा हिमालय से निकलती है, वो गंगा जो है वो हिमालय से क्या हो रही है, अलग हो रही है, निकल रही है वहां से, ठीक है। तो ये इसमें क्या हो जाएगा, अपादान कारक। तो ये है अपादान कारक का उदाहरण, ऑप्शन सी गंगा हिमालय से निकलती है, option C is the right answer. तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2 है, झूठा आदमी विश्वास के योग्य नहीं होता। इस वाक्य में विश्वास क्या है, क्या बताना, बताना है विश्वास क्या है, अकर्मक क्रिया है, जातिवाचक संज्ञा है, गुणवाचक विशेषण है या फिर भाववाचक संज्ञा है। तो यहां पर विश्वास जो है वो एक भाववाचक संज्ञा है, भाव प्रकट हो रहा है इसमें, तो विश्वास क्या है, एक भाव है, ठीक है। तो यहां पर भाववाचक संज्ञा, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 3, डोमिसाइल अंग्रेजी शब्द है, ठीक है। इसके लिए निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जो है वो पारिभाषिक शब्द के रूप में हिंदी में प्रयुक्त होता है। डोमिसाइल की के लिए हिंदी में कौन सा शब्द प्रयोग होता है, ठीक है। तो प्रवास, अधिवास, प्रतिवास या प्रयास। तो यहां पर डोमिसाइल के लिए प्रयोग होता है अधिवास का, ठीक है। अधिवास आ, क्या होता है, अधिवास एक होता है वास स्थान, ठीक है, किसी व्यक्ति का निवास स्थान या घर, उसको बोलेंगे अधिवास, ठीक है, जो इंसान के अधीन हुआ, ठीक है, जहां पर वो रहता है, ठीक है। नेक्स्ट है, पूजनीय शब्द में कौन सा प्रत्यय है। ऑप्शन क्वेश्चन नंबर 4, पूजनीय शब्द में कौन सा प्रत्यय है, ईय, नीय, अनीय या य। अब कई यहां पे बोल देंगे कि ईय प्रत्यय है, तो ईय नहीं होगा, इसमें है अनीय प्रत्यय, ठीक है। पूजनीय में कौन सा प्रत्यय है, अनीय प्रत्यय, ऑप्शन सी। तो ये जो अनीय प्रत्यय है, हिंदी में जो होता है, कई उर्दू के ऐसे जो प्रत्यय हैं जो अरबी और फारसी से लिए गए हैं, ठीक है। तो ये एक विदेशी प्रत्यय इसको गिना जाता है, ठीक है, विदेशी प्रत्यय इसको कहेंगे हम, ठीक है। तो option C is the right answer. Next है, इनमें से ब्रह्मा का पर्यायवाची शब्द बताना है कौन सा होता है, ठीक है, चक्रपाणि, बिरंची, गंगाधर, त्रिलोचन। तो यहां पर बिरंची सृष्टि को रचने वाला, ठीक है, तो कौन हुआ? Brahma, Biranchi. Option B is the right answer. Next है क्वेश्चन नंबर सिक्स, इनमें से कौन सा विलोम युग्म सही नहीं है? तो ये विलोम शब्द के युग्म दिए गए हैं। संपत्ति का विलोम शब्द विपत्ति, इष्ट का अनिष्ट, उर्वर का ऊसर, तो अचल का यहां पर अविचल दिया गया है, जबकि ये दोनों एक ही अर्थ है दोनों का, ठीक है। अचल का भी होता है स्थिर और अविचल का भी है स्थिर। तो हमने यहां पर अचल, ठीक है, जो हिल नहीं सकता, जो चल नहीं सकता, जो स्थिर है, तो अचल का क्या हुआ? चल, ठीक है, अचल का होगा यहां पर चल, जो अस्थिर है। तो नेक्स्ट है question number six, sorry question number seven, इनमें से किस शब्द में परा उपसर्ग नहीं है? ठीक है, नहीं है वो वाला शब्द बताना है। पराधीन, पराभव, परामर्श, पराजय। तो यहां पर पराधीन में होगा, ठीक है, पर प्लस अधीन, तो पर उपसर्ग है इसमें, इसमें परा उपसर्ग नहीं है, पराधीन में पर उपसर्ग है, बाकी सब में पराभव में परा उपसर्ग है, परामर्श में परा उपसर्ग है और पराजय में भी परा उपसर्ग है, ठीक है। तो पराधीन में जो है वो पर उपसर्ग है, परा उपसर्ग नहीं है। Option A is the right answer. Next है क्वेश्चन नंबर एट, चंद्रचूड़ सामाजिक पद में कौन सा समास है? तो चंद्रचूड़ में आपने बताना है कौन सा समास है, तत्पुरुष, द्वंद्व, कर्मधारय, बहुब्रीहि। तो इसमें है बहुब्रीहि। चंद्रचूड़ का क्या मतलब है? एक तरह से शिव भगवान को कहा जाता है चंद्रचूड़, चंद्रमा है ललाट पर जिसके, ठीक है, चंद्र मीन चंद्रमा, चूड़ में मतलब ललाट, मस्तक, ठीक है, तो मस्तक पर किसके है चंद्रमा? शिवजी भगवान के। तो चंद्रचूड़ क्या है? बहुब्रीहि समास का उदाहरण है। नेक्स्ट है, अब इंग्लिश सेक्शन करेंगे। तो सबसे पहले आपको यहां पर नरेशन आ गया है, he said I bought an iPhone six yesterday. तो बताना है आपने इनमें से सही ऑप्शन कौन सा है। तो इसमें सही ऑप्शन है ऑप्शन ए, ठीक है, he said that he had bought an iPhone six the previous day. Yesterday का क्या हो गया? प्रीवियस डे हो गया, ठीक है। तो नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टेन। सबसे पहले डायरेक्शन देख लेते हैं। In the following question out of the four alternatives choose the word which is opposite in the meaning. तो आपने क्या करना है? ऑपोजिट बताना है, जो आपको ये वर्ड दिया गया इसका ऑपोजिट बताना है, ठीक है, विपरीतार्थक। तो कंसेंसस, ठीक है, कंसेंसस का आपको जो है वो ऑपोजिट वर्ड यहां पर बताना है। तो कंसेंसस का मतलब होता है आम सहमति या आम राय से, ठीक है, उसको बोलेंगे कंसेंसस। तो इसके ऑप्शन हैं काकोफोनी, हार्मोनी या ट्यूमल्ट, क्लेमर। तो बताना है आपने इनमें से सही क्या होगा। तो इसका ऑपोजिट होगा यहां पर हार्मोनी, ठीक है, option B is the right answer, ठीक है।
कैकोफोनी हो गया आपका कोलाहल, ये ट्यूमल्ट, क्लैमर, इन सब का कोलाहल शोर ही मतलब होता है, ठीक है। तो हारमोनी क्या है? एकता, समरसता या समन्वय जिसको बोलेंगे, तो ये हो गया इसका ऑपोजिट ऑप्शन बी। नेक्स्ट है हेस्ट। हेस्ट होता है शीघ्रतापूर्वक जो किया जाए, ठीक है, शीघ्रतापूर्वक बोल देंगे हेस्ट को। तो सून, इवेंचुअली, लेटर या नेवर। तो इवेंचुअली हो गया आपका आ, अंत में, ठीक है, लेटर हो गया बाद में, नेवर कभी नहीं, और सून तो वैसे पता ही आपको शीघ्र होता है, तो यहां पर लेटर होगा बाद में, ठीक है। यहां पर हो गया शीघ्रतापूर्वक और यहां पर बाद में। Option C is the right answer. Next है, अब क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व के दिया गया है कि four words are given out of which only one word is spelled correctly, choose the correctly spelled word. तो आपने यहां पर चार वर्ड में से जिसके स्पेलिंग करेक्ट हैं, ठीक है, वो बताना है कौन सा है, ठीक है। तो कैबिनेट के यहाँ पे स्पेलिंग क्या है, डबल एन लगाया है तो सिंगल एन होगा, ठीक है, कैबिनेट्स में। बेसून्स में डबल एस होगा, यहाँ पे B A double S double N S. तो sprinkle S P R I N K L E, ये स्प्रिंकल के स्पेलिंग ठीक है, ठीक है। तो एस्पोजेज नहीं होता, एक्सपोजेज होता है, एस की जगह एक्स होगा, E X P O S E S, ठीक है। तो स्प्रिंकल के यहाँ पे सही है, ठीक है, option C is the right answer होगा इसका। नेक्स्ट है a symbol that serves as an emblem of a group of people, ठीक है, जो लोगों के समूह को दर्शाता है, ठीक है, जो ऐसा सिंबल है कोई, ठीक है, तो उसको क्या बोलेंगे, ऑब्लिस्क या मिनारेट या फिर मस्ट या फिर टोटम। तो उसको बोलेंगे टोटम, ठीक है, टोटम बोलेंगे उसको, क्योंकि ऑब्लिस्क हो गया आपका स्तंभ चिन्ह हो गया, ठीक है, या फिर स्मारक स्तंभ जिसको बोलेंगे, ठीक है। मनरेट्स हो गया आपका मीनारें, जो मीनारें होती हैं उनको बोलते हैं। मस्ट हो गया जो मस्तूल होता है, ठीक है। तो कुल चिन्ह, टोटम क्या हुआ, कुल चिन्ह, तो एक ग्रुप ऑफ पीपल के द्वारा जो है वो एक सिंबल को माना जाता है एम्बलम के तौर पे, ठीक है, तो उसको बोलेंगे टोटम, जो कुल चिन्ह हुआ, ठीक है, एक कुल का प्रतीक है, प्रतीक चिन्ह है, तो टोटम है, option D is the right answer. Next है question number fourteen, words are given out of which only one word spelled correctly, choose the correctly spelled word, ठीक है। तो यहां पर ऑप्शन दिए गए हैं आपको, स्पेल्ड करेक्टली आपने चूज करना है। तो इनमें ऑप्शन सी के मुझे सही लग रहे हैं, फेमिनिज्म, ठीक है, फेमिनिज्म नारीवाद जिसको बोलते हैं, तो फेमिनिज्म के स्पेलिंग यहाँ पे बिल्कुल सही है। बाकी यहाँ पर जो फर्स्ट ए ऑप्शन है, यहाँ पर क्या होंगे, L E U K A E A sorry L E U K A E M I A, ठीक है, ल्यूकेमिया, तो इसको बोलेंगे। आगे है स्टीपलेस के होंगे, यहाँ पे S T double E P L E S होगा, यहाँ पे डबल ई लगाया है। तो उसी तरह से मैंड्रिल के होंगे M A N D R I double L, ठीक है, मैंड्रिल होगा। तो feminism option C is the right answer. Next है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। तो यहाँ पर अब आपको आइडियम फ्रेज आपको आएंगे अगले दो क्वेश्चंस में, वो आपने उनका मीनिंग बताना है, ठीक है। तो पहला है हमारे पास रूल ऑफ थंब, ठीक है, इसका आपने करेक्ट मीनिंग बताना है, इन चारों में से कौन सा होगा। तो रूल ऑफ थंब का मीनिंग क्या होता है, रूल ऑफ थंब का मीनिंग होता है जो अनुभव के द्वारा सिद्ध रीति या नियम होते हैं, ठीक है, उनको बोलते हैं रूल ऑफ थंब, ठीक है। तो यहां पर ऑप्शन बी होगा इसका सही जवाब, broadly accurate guide based on practice, ठीक है, अभ्यास के आधार पर जो व्यापक रूप से सटीक या सही मार्गदर्शक चिन्ह होते हैं, ठीक है, जो मार्गदर्श-, मार्गदर्शन एक तरह से किया जाता है, ठीक है, प्रैक्टिस के आधार पर, उसे बोलेंगे rule of thumb. Option B is the right answer. Next है question number 16, Rome was not built in a day, ठीक है, सीधा सीधा बोलें तो रोम एक दिन में नहीं बना था, तो इसको, अ, अ, दूसरे तौर पे लेंगे तो you can not expect to do important things in a short period of time. तो आप इंपॉर्टेंट थिंग्स को एक कम समय में, अ, उनको जो है वो आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि आपके साथ, अ, आप जो है वो अच्छी चीजें कुछ कम समय में उनको कर सकें, ठीक है। तो इसका हुआ option A, it takes time to create great things, ठीक है, तो टाइम लगता है अच्छी चीजें करने के लिए, टाइम लगता है, ठीक है, तो option A is the right answer. तो इस तरह से हमारे आज इंग्लिश और हिंदी के ये 16 क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। आई होप कि आपको सभी क्वेश्चंस अच्छे से समझ आ गए होंगे। अगर किसी क्वेश्चन में कोई आपको डाउट है या समझ नहीं आया है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके अवश्य पूछ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंपॉर्टेंट टॉपिक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना। जय हिंद, जय भारत।